तो LPL खतम होने के बाद जो एक शांदार लीग और जिसमें प्रॉपर मार्केट सिटिंग होगा वो है दे हंडेड अब इसके बारे मैं बतायता हूं दे हंडेड यानी सौ बॉल का किर्केट लीग यह बहुत पंटरों के लिए नया है और पंटर सबसे बड़ी बात है कि और सारे साथ बजे मैच है तो यह अगर टाइमिंग रहता है जो इससे फूरा मार्केट रेटिंग बैठता है और पंटर खेलना जाता है लेकिन आपको मैं बताना चाहता हूं कि जैसा LPL अपने खेला कमा के रग दिया फार के रग दिया बुकी को और मोटा प्रॉफिट मे यह पांच बॉल का ओवर होड़ा है ठीक है इंस्टेट ओफ छे बॉल तो क्या करना इस लीग को कैसे खेलना क्योंकि यह 2021 से चल ला है तो इसके बाले में कम्प्लीटली आपको मैं टुटोरियल देने जा रहा हूं कि आप कैसे इस लीग में मोटा प्रॉफिट कमा सकते हो बढ़वाद कर सकते हैं अब अपने हाउस को तो ध्यान से सुनिएगा वीडियो को लास्ट तक देखिएगा कमा की उठीएगा मोटा छोटा मोटा ने बहुत मोटा मेरे बाई तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देट जान लीजे मेरे बाई 23 जूलाई से 18 अग देखिएगा और दे लास्ट आप दे वीडियो भी दे दूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा जाके चेक कर लेना फूल डीटेल वीडियो है मिर भाई ठीक है देखिए आठ टीम है चौतीस मैच है चौता एडिशन है आठ वेन्यू भी है और करेंट चै सकते हैं सोनी लाइव या फिर फैनकोड अब अब देखिए आप मुझे जूड कैसे सकते सबसे इंपोर्टेंट बात आपको अगर दिमाग नहीं लगाना आपको समझ में नहीं आ रहा है लीग में हो क्या रहा है ऐसा कुछ है नहीं समझने के लिए अगर फिर भी आपको प सबसे पहले तो स्कैन करके ज्वाइन हो जाई हमारे टेलिग्राम चैनल को सैनफोर टूएट फाइट फाइट वाटसाइट नमबर पर कॉंटक करिए दूसरा एडिया मैं देजता हूं कि हर वीडियो के निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा टेलिग्रा बात करूंगा मेरे बस फॉलो करें ठीक है डेमो और सेसंस यहीं पर आएंगे देखिए सबसे पहले बताया ताम आइडिया आपको नहीं होगा तो यहां पर आइडिया ले लिजेगी इस साल अगर मार्केट सिटिंग के हिसाब से यानि मार्केट फेवरेट के हिसाब से किस इसको फेवरेट रखा गया है तो अगें ओवर इंवेंसिवल फेवरेट है अगर बात किया जाए तो पांच पॉइंट फाइब जीरो पैसा पर जो फ़र्स्ट फेवरेट है फ़र्स्ट प्रेरेटी है हाउस के द्वारा ठीक है दूसरी है आपको बर्मिंगम फीनिक्स मैं इसपायर जो लास्ट ऑफ टीम है जिसको आठ रुपे का वाव मिला मतलग यह दोनों टीम लीस्ट फेवरेट है मैच को जीतने के लिए मेरे बाई बाकी पंतर की कौन सी टीम होगी किसको पकड़के चलना इससार किस पर प्रॉफिट मिलेगा सबस्ट था उसके लिए मैंने है यह मैं आपको बहुत किलियर कर दे रहा हूं आपका डाउट को मैं देखे सो बॉल का लीग है तो आपको यह नहीं समझ मैंगा कि एक सो तीस लगता है फॉस्ट इनिंग में कोई टीम दौरा तो आपको लगे बहुत कम टार्गेट है लेकिन नेट रन रेट आपको निका होते हों देखने को मिला है लेकिन पंटर को यह समझ में नहीं आता है तो इस लीग को खेलने के लिए इसलिए मैं आपको बता रहा हूं देखिए अब देखिए एक सो पैंटीस का जो रण लगेगा वह एट पॉइंट टू कर नेट रन रेट है जो की काफी अच्छा है और 140, 8.5, 145, 8.8, 150 हो गया नौ का रन रेट मेरे वाई सीधा 180 रन हो गया यह और 155 का बात किया है तो 9.4, 160, 9.8, 160 हो डेख तो 10 का रन रेट यानि 200 का टार्गेट है यह दा 100 वाल में तो यह आपको समझना पड़ेगा एक दम देहान से ठीक है मतलों यह सब काफी हाई स्कूर 100 में ठीक हो ट्रिकी हो जाकता है रेनी कंडिशन बहुत जाए देखने को मिलिंग इंगलेंड में तो नौट प्रिफ्रेवल आइडिया हो जाकता है क्योंकि सर्फेस स्लो हो जाता है बादी इसके बाद और स्विंग भी अवेलेवल होता है फास्ट बालर्स को ठीक है तो य पचास बॉल पचास बॉल और सौ बॉल यह सेशन चलेगा तो पहले पचीज बॉल में आप 10,000 नहीं खेल जाना है घारे तो पूरा पैसा गिया इसलिए आपो क्या करना है कि 10 के को एक एक के से डिवाइट कर लिए 10 लिमिट तो खेलिए एक सेशन में कम से कम दो ही इंट्र होगा वह वाला ठीक है याद रखिएगा नेवर प्ले सेशन नहीं खेलना है कि आज आप येस करे जा रहे हैं पचीस बॉल पचास बॉल और सारा पिटते जा रहा है तो जतना जल्दी एक और इंगली आप चेंज हो सकते हैं सिच्वेशन के आपको चेंज करना पड़ेगा अगर येस नहीं वर्ड कर रहा है तो नॉट प्याइए ठीक है ये नहीं की साला एक डैमेंशनल थिंकिंग है येस तो येस नॉट तो नॉट तो नॉट तो यह हमेशा फोकस करिए आपको वीडिंग सेशन में कैसे जीच सकते हैं तीन स्टैटेजी है मतलई है हमेशा आपक आपको मिल गया तो अच्छा रन एक सो मतलब 200 का रंडेट अल्मोस्ट का रंडेट डिमांड दी है अपने नॉट किया ठीक वीडिट गिरा तो सेशन निचे आज आता एक सो पैटाली सेशन एक सो चालीस भी मिल जाएगा बीस रन या पंदर रन का डिफरेंस मिले तो आप जरूर बना के रखिए वो फस्ता ही फस्ता है most of the time ठीक है और देखिए 156 आपने नॉट किया लंभी और कभी कभी होता है कि 165 सेशन भाग जाता है तो दूसरा आप यहां पर दूसरा इंट्री ले सकते हैं डिफरेंस आने पर और फिर अगर 156 आ जाता है नीचे विकेट कर लिजे most of the time यहां पर triple limit आप बना के निकलिएगा ठीक आप देखे हमेशा आपको कभी भी यह नहीं करना है कि मालीजे पश्पन नॉट किया है तो 57 आगिया फिर नॉट अगर डरावा सेशन फिर 59 नॉट फिर बासाट तिर सट में महलों दो तीन तीन रन के gap पे आप तो आपको क्या करना है कि आपको क्या करना है हंडेड में कि आपको हाउस को हराने का सोचना है और इसमें नन कटिंग टीम विम पर सोचना ही नहीं है कि टीम पकड़के खेले टीम पकड़के खेलिएगा और मतलब आप पहले इंट्री करके बैट जाएगा तो आपको लॉस एकदम तय है आपको वेट करना है पेसेडली फर्स छे ओवर पर्स दस ओवर रेट नीचे मिल है देखिए दूसरा इंट्री का मैं आपको बतायता हूं जो सबसे आदेखने को मिलेगा दह अंडेड है माल लीजे दो टीम है मैंचेस्टर ओरिजिनल्स वर्स यहां पर ओवर इंविंसिबल ठीक है ओवर इंविंसिबल आपको 90 पैसा फेवरेट मिली और आपने क्या कि 90 पैसा पर खाया और मैंचेस्टर ओरिजिनल्स फर्स बैट भी इसको प्लस किया ठीक है अफ बुड़े फर्स्ट इनिंग में मैंचेस्टर ओरिजिनल्स फर्स बैट की और एक सो पैसर के कडिव करीव रन भाले ठीक है और क्लोज रेट आया आपको 60 पैसा यहां पर फेवरे और आपको देखने को मिलेगा कि जैसे ही पावर पैसा खतम होगा यह 40 पैसे का रेंट उठके स्टाट पैसा जरूर एक बार लगेगा वहां पर बुक बना लीजिए मेरे बाई और मोस्ट अब तर टाइम्स आपको यहां पर मैंचेस्टर ओरिजिनल्स फर्स देखने को मिल लंबी नॉट करेगा और जीतावा मैच हाड़ेगा याद रखना है यानि अपोनेंट जो इसके विदूद रहेगा उसको जैकपोट कैस करवा के देगा ठीक है बड्मिंगम फिनिक्स और ट्रेंट रोकेट यह 50 पैसा इधर से 50 पैसा उधर यानि फूल ट्रेडिंग करवा यहां दोनों तरफ रेट आने का संभावना है बागी लॉट सोफिया के सिंस्टन रोजबॉल यह सब डिफेंडिंग वेन्यू है और एवरेज तू लोग स्कोरिंग वेन्यू है मतलब यहां पर स्टेट मैचेज भी उत्रेंगे और बहुत सारे क्या आपने सही टीम लेविस ग्रेगरी, सम कूक, साउधन प्रेव के तरफ से डैनी ब्रीक्स और जॉस गार्टन, नॉर्थन सुपर चार्जर्जर्ज के तरफ से डैनियल सैंप्स और कलम पार्केसन, वेल्स फायर के तरफ से हैरी श्रॉफ और यहां पे जैक बॉल्ल, बर्मिंगम फिनी के तर